का एक सफर तय किया है। तो आइए एक नज़र डाल लेते हैं दैनिक jagran, jagran के पचहत्तर साल की यात्रा पे।
At the stroke of the midnight hour, India will awake.
Must necessarily lead us to unity.
The President has proclaimed emergency. This is nothing to panic about.
तो दैनिक जागरण का ये कार्यक्रम jagran forum मंच, जहां पर थोड़ी ही देर में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह पहुंचने वाले हैं। इन्हीं तस्वीरों के साथ फिलहाल रुकेंगे एक ब्रेक के लिए।
पहले किसी कार्यक्रम में एक साथ दोनों लोग नहीं गए। धन्यवाद। अमित भाई, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप कुछ बोलें या सीधे सवाल जवाब करें। हम
आप जो चाहे वो, मैं तो सवाल के जवाब में भी बोल दूंगा।
बेहतर है कि आप दो मिनट मंच से बोलें।
ऐसा है, आप सवाल पूछते जाइए, मैं सवाल के जवाब में ही बोल दूंगा। दो मिनट बोलने से तो अच्छा अच्छा है, दो सवाल ही आप ज्यादा पूछ लीजिए।
चलिए। अभी अभी आप पांच राज्यों के चुनाव के सघन दौरे पे थे। हमको बताया गया आपने बहुत रैलियां की, बहुत भाषण दिए। क्या आप ग्यारह तारीख को रिजल्ट आने वाला है, क्या आप इसको कैसे देखते हैं इन चुनावों को?
देखिए, जहां तक रिजल्ट्स का सवाल है, bharatiya janata party मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और rajasthan तीनों राज्यों में सरकार बनाएगी, पूर्ण बहुमत का सरकार बनाएगी। तेलंगाना और मिजोरम में भी हम हमारी स्थिति को और मजबूत करेंगे, आगे बढ़ेंगे। और स्वाभाविक रूप से ये तीनों राज्यों में हमारा जो संगठन है, हमारी पंद्रह साल से सरकार है, rajasthan में भी पंद्रह साल में दस साल सरकार रही है।
इसके बहुत सारे कामों को मैंने नीचे तक पहुंचते हुए देखा है और जनता ने कामों को स्वीकारा भी है, तो निश्चित रूप से अच्छा ही परिणाम मिलेगा।
अमित जी, मैं सवाल जानना चाहूँगा कि ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने आपको तीसरे एबीपी ने आपको हरा ही दिया है, कुछ चैनलों ने आपको नंबर दो बताया है, आपका क्या मत है?
देखिए, हर बार चुनाव के वो हमारे पक्ष में नहीं होता है, परंतु परिणाम हमेशा हमारे पक्ष में होते हैं। ये कई बार मतलब 2014 से मेरा अनुभव है। अब एक अजीब प्रकार का रिश्ता है, जो है वो है, हम बदलना भी नहीं चाहते, ठीक ही है।
अमित जी, मैं ये जानना चाहूँगा कि आप एनआरसी एनआरसी मुद्दे को लगातार उठाते रहे हैं, उठाते भी हैं, इसका बहुत ज़बरदस्त विरोध भी होता है, कुछ आपके विरोधी करते हैं। आप क्या इस बात से सहमत हैं कि एनआरसी जो आप ला रहे हैं वो होना ही चाहिए?
देखिए, एनआरसी को आप bharatiya janata party के साथ जोड़कर नहीं देखना चाहिए। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स ये देश की मूल समस्या को एड्रेस करने का और मूल समस्या के समाधान का एक रास्ता है। कोई देश ऐसे कैसे चल सकता है कि कोई भी आकर यहां बस जाए? ये धर्मशाला है क्या? इस तरह से देश नहीं चल सकते। इस देश के जो नागरिक है वही यहीं रहने चाहिए। इस देश के संसाधन पर उन्हीं का अधिकार है जो देश में जन्मे हैं, देश के भविष्य के साथ इत्तेफाक रखते हैं, देश के इतिहास से जिनका जुड़ाव है, देश की संस्कृति से जिनका जुड़ाव है, उनका ही इस देश के संसाधनों पर अधिकार है। और जहां तक घुसपैठियों का सवाल है, मैं निश्चित रूप से मानता हूं देश की सुरक्षा के लिए भी एक खतरा है। देश की सुरक्षा अगर सुनिश्चित करनी है तो घुसपैठ को रोकना पड़ेगा। घुसपैठ तभी रुकेगी जब घुसपैठियों को आप डिटेक्ट करोगे, वोटर लिस्ट से डिलीट करोगे और बाद में डिपोर्ट करोगे। तो डिटेक्ट, डिलीट और डिपोर्ट, ये तीन स्टेज है। एनआरसी उसका फर्स्ट स्टेज है। और जो लोग इसका विरोध करना चाहते हैं, मैं सभी को कहता हूं कि आप एनआरसी पर आपका स्टैंड सार्वजनिक करें। सत्तर साल तक घुसपैठियों को वोट बैंक की दृष्टि से देखा गया है। bharatiya janata party ने शुरू से सन सत्तर से एक स्टैंड लिया है कि वोट बैंक की राजनीति नहीं करनी चाहिए, घुसपैठिए देश के हित में नहीं है। सिर्फ आसाम के अंदर प्रथम दृष्टिया चालीस लाख लोग चिन्हित हुए। आप कल्पना कर सकते हैं देश भर में कितने हैं। और मेरा स्पष्ट मानना है, मेरी पार्टी का स्पष्ट मानना है कि एनआरसी पर आगे बढ़ना चाहिए और घुसपैठियों पर कठोर कार्यवाही कर कर देश को सुरक्षित करना।
आप ढाई साल तक जम्मू कश्मीर में सत्ता में रहे हैं, रोहिंग्या वहाँ की सबसे बड़ी समस्या है, आप उसको तो हल नहीं कर पाए।
देखिए, रोहिंग्या समस्या जम्मू कश्मीर तक पहुंची है। रोहिंग्या समस्या शुरू बंगाल से होती है, घुसपैठ बंगाल की बॉर्डर से होती है, नॉर्थ ईस्ट की बॉर्डर से होती है। मेरा स्पष्ट मानना है कि घुसपैठों को, घुसपैठियों को बॉर्डर पे रोकने का भी संभव है, मगर बड़ा कठिन है, क्योंकि जिस प्रकार की जियोग्राफिकल कंडीशन बॉर्डर्स पे है, बड़े-बड़े नाले हैं, बड़ी-बड़ी नदियां हैं, पहाड़ है, जंगल हैं, चट्टाने हैं, वहां ह्यूमन तरीके से इसको रोकना बहुत कठिन और कठोर है। मगर उसको रोकने का सरल तरीका ये है कि यहाँ से डिपोर्ट किए जाते हैं, यहाँ पर नागरिक के अधिकार नहीं मिलते हैं, यहाँ नौकरी मिलने में दिक्कत आएगी, यहाँ राशन मिलने में दिक्कत आएगी, ये मालूम पड़ते ही वहां से आना बंद हो जाएंगे। तो हमने दो मोर्चे पर काम करना है, एक बॉर्डर के मोर्चे पर काम करना है जिसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों ने मिलकर करना चाहिए। बंगाल में मैं मानता हूं थोड़े समय के बाद bharatiya janata party की सरकार निश्चित बनेगी, तब हम इसको कठोरता से लेंगे। परंतु एनआरसी को रोकना भी, एनआरसी के माध्यम से रोकना भी एक तरीका है। और जब मालूम पड़ जाएगा, संदेश तो पूरी दुनिया में जाता है कि अब भारत में इतना सरल नहीं है घुसपैठियों को घुसकर राशन लेना, मतदाता बन जाना, नौकरी प्राप्त करना और जीवन निर्वाह करना, तब ऑटोमेटिकली संख्या कम होगी।
आपने दावा किया कि बंगाल में आपकी सरकार बनेगी, आपको वहाँ जाने से रोका जा रहा है, उसके बाद आप सरकार बनाने की बात कर रहे हैं।
देखिए, अभी मैं देख रहा था आपका जागरण का जर्नी, उसमें एक दिन आपको आपका एडिटोरियल खाली रखना पड़ा था, आपकी आवाज बंद कर दी गई थी। आवाज बंद करने वालों को की लोकतंत्र में जनता क्या हसर करती है, इसके बहुत सारे उदाहरण भारत के लोकतंत्र में भरे पड़े हैं, बहुत सारे उदाहरण भरे पड़े हैं, इंदिरा गांधी से लेकर बहुत सारे लोगों के। जो रोकना चाहते हैं उनको मालूम होना चाहिए कि जनता को आप रोक नहीं सकते हो। मेरी आवाज को जितना दबाने का प्रयास करोगे और मुखर कर वो बंगाल के गांव-गांव तक पहुंचेगी, आप उसको रोक नहीं पाओगे। और देश में न्यायतंत्र भी है, देश में अदालतें हैं, देश में कानूनी रास्ते हैं और गांधी जी का बताया हुआ सत्याग्रह का मार्ग भी है। वो हमें रोक नहीं सकते हैं। हम बंगाल के गांव-गांव तक जाएंगे। बंगाल को आज इतना खराब स्थिति में लाकर रखा है कि बंगाल की जनता आज वहां की सरकार के खिलाफ है और इसी डर से bharatiya janata party की यात्रा को रोकने का प्रयास हुआ है।
चलिए मुद्दा थोड़ा बदलते हैं। आपने नोटबंदी की, आप नोटबंदी का जब शुरू हुई थी इसका एक पार्ट थे, आप उसको किस तरीके से देखते हैं जब आप अब नज़र डालते हैं पिछले दो साल में?
देखिए, नोटबंदी ये पूरे देश की अर्थव्यवस्था को स्ट्रीमलाइन करने का एक भगीरथ प्रयास था और सफल प्रयास था। नोटबंदी के बाद इनकम टैक्स की आय में भी, डायरेक्ट टैक्स की आय में बहुत बड़ी बढ़ोतरी देखी गई है। इनकम टैक्स भरने वाले दो गुना हो गए हैं और सारा पैसा सिस्टम के अंदर आया है। जिन्होंने उस वक्त सिस्टम के लूपहोल्स का उपयोग कर कर कुछ चीजें गैरकानूनी तरीके कर, से करी हैं, उनकी भी स्थिति आज खराब है, मगर वो सरफेस पर नहीं आते हैं। चोर जो होता है उसकी माँ को रोना है तो भी अपने कमरे में अकेली रो सकती है, वो बाहर बैठकर नहीं रो सकती क्योंकि आइडेंटिफाई हो जाएगी कि वो चोर की माँ है। तो जिन लोगों को तकलीफ पड़ रही है वो सरफेस पर आकर नहीं बोलते हैं। जिन्होंने अनुचित तरीके से पैसा बैंक अकाउंट में डाला है उनकी स्थिति भी इतनी ठीक नहीं है। सरकार ने कठोर कानून बनाया है, बेनामी संपत्ति का कानून बनाया है, पेनल्टी को तीन गुना कर दिया है। ये सारी चीजें कठोरता से करने का काम किया है। एक बात सही है कि विपक्ष के द्वारा जिस प्रकार से मुद्दे उठाए जा रहे हैं वो समझते हैं कि इसको एक पॉपुलिस्ट स्टेप के नाते हम इसको एनकैश कर लेंगे, मतलब एक पॉपुलिस्ट स्टैंड के नाते, स्टेप तो क्या भरेंगे वो, परंतु एक पॉपुलिस्ट स्टैंड लेकर करेंगे। मगर मैं स्पष्टता से कहना चाहता हूं, bharatiya janata party की सरकार ने कभी लोगों को अच्छे लगे ऐसे फैसले नहीं लिए, हमने लोगों के लिए अच्छे हो ऐसे फैसले लिए हैं और मैं मानता हूं सरकारों ने यही करना चाहिए। सत्तर साल तक, सत्तर साल तक अलग-अलग दल की सरकारें चली और जब भी bharatiya janata party सरकार में नहीं होती थी, सरकार चलाने के लिए दल सरकार में आते हैं। bharatiya janata party का मानना है कि सरकार चलाने के लिए सरकार में नहीं आना चाहिए, देश को सुधारने के लिए, देश को आगे ले जाने के लिए आना चाहिए, देश की समस्याओं का समाधान करने के लिए सरकार में आना चाहिए और हमारा विनम्र प्रयास यही है।
आप आपके प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री लगातार ये कह रहे हैं कि सत्तर सालों में देश में कुछ नहीं हुआ। क्या उस पाँच साल के कार्यखंड को या छः साल के कार्यखंड को भूल जाते हैं जब वाजपेयी की सरकार थी?
क्या पांच साल?
पाँच साल या छः साल के कार्यकाल को भूल जाते हैं जब वाजपेयी की सरकार थी?
देखिए, मैं थोड़ा प्रधानमंत्री जी की बात को एलोबरेट करता हूं। उन्होंने सत्तर साल एक जनरल टर्म्स में शब्द प्रयोग किया है, it doesn't mean कि वाजपेयी की सरकार में भी कुछ नहीं हुआ है, तो इसको इस तरह से इंटरप्रिट नहीं करना चाहिए। मैं देश की जनता को ये फोरम के माध्यम से एक बात कहना चाहता हूं।
Bharat सन सैंतालीस में आजाद हुआ, सैंतालीस के आसपास ही चीन, रसिया, जापान और जर्मनी, ये चारों राष्ट्रों ने अपनी यात्रा शुरू करी थी। थोड़ा टेक्निकली देखें तो जापान और जर्मनी पुराने थे, परंतु युद्ध के बाद उनकी स्थिति एकदम खत्म हो चुकी थी।
बदल गई।
रसिया और चीन नए नए नई व्यवस्था में आए थे, कम्युनिस्ट व्यवस्था वहां उसी। आज Bharat, चीन, जापान, रसिया और जर्मनी, कंपैरिजन हो सकता है क्या?
जर्मनी। नहीं।
तो किसकी फेल्योर है? ये संविधान की फेल्योर नहीं है। संविधान ने लक्ष्य रखा था एक वेलफेयर स्टेट, वेलफेयर स्टेट शब्द पश्चिम के रेफरेंस में मैं नहीं कह रहा, यहां पर एक कल्याण राज्य, एक राम राज्य की स्थापना करने का लक्ष्य रखा था। डेमोक्रेटिक सिस्टम के माध्यम से देश के गरीब के गरीब को ऊपर उठाने का प्रयास किया। और 70 साल तक, मैं फिर से प्रधानमंत्री की ही बात दोहराता हूं, 70 साल तक मूलभूत समस्याओं को किसी ने एड्रेस नहीं किया। bharatiya janata party की नरेंद्र मोदी सरकार और अटल जी की सरकार अकेली ऐसी सरकार है जिन्होंने मूलभूत समस्याओं की ओर देश के खजाने को मोड़ा। जैसे जीडीपी को पहले उद्योगों के विकास के साथ ही जोड़ते हैं, मगर देश में जब 8 करोड़ शौचालय बनते हैं तो जीडीपी की बढ़ोतरी होती है या नहीं होती है?
बिल्कुल ठीक।
2 करोड़ घर होते हैं, जीडीपी की बढ़ोतरी, जीडीपी की बढ़ोतरी होती है या नहीं होती है? 19,000 अंधेरे गांवों में बिजली पहुंचती है, जीडीपी की बढ़ोतरी होती है या नहीं होती है? 2.5 करोड़ लोगों के घर में पहली बार बिजली पहुंचती है, जीडीपी की बढ़ोतरी होती है या नहीं होती है? ये सारी चीजों को हमने जीडीपी के साथ भी जोड़ा है और देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को आगे बढ़ाने का, उसके जीवन स्तर को ऊपर लाने का काम किया है। मिश्रा जी, मैं आपको बताना चाहता हूं, मेरा आपसे एक दोस्ताना एडवाइस है, किसी गांव में दलित या आदिवासी गरीब महिला को जिसके घर में गैस पहुंचा है, एलपीजी का सिलेंडर पहुंचा है, उसके घर पर एक बार चाय पी कर आइए। साइकिल पर रोज घूमने वाले व्यक्ति को घर में एक बार गाड़ी पहुंच जाती है तो जितना उसका पूरे परिवार का मनोबल बढ़ता है, इतना ही मनोबल कंडे और टहनियां जलाकर जो खाना पकाती है वो महिला के घर में सिलेंडर पहुंचता है तब पहुंचता है। एक महिला हर रोज शर्म के मारे खुले में शौच करने के लिए मजबूर होती है, उसके घर में बगल में टॉयलेट बन जाता है, उसकी खुशी का अंदाज हम दिल्ली के लुटियन में बैठकर नहीं लगा सकते। ये मूल परिवर्तन bharatiya janata party की सरकार ने लाया। और दूसरा परिवर्तन लाया सोचने के स्केल में बदल करने का परिवर्तन। 70 साल तक देश किस तरह से चला? टुकड़ों टुकड़ों में देश चला। हम 2000 गांव में बिजली पहुंचा देंगे, हम 5000 गांव में पहुंचा देंगे। हमने तय किया कि दोबारा चुनाव में जाएंगे, एक भी गांव ऐसा नहीं होगा जहां बिजली नहीं होगी। ये सोच में परिवर्तन है।
समस्या से, से निपटारा ये सोच का लक्ष्य होना चाहिए।
जी।
समस्या का पिसमिल पिसमिल निपटारा लक्ष्य नहीं होना। हमने लक्ष्य रखा है कि 2022 में देश में एक भी घर ऐसा नहीं होगा जहां गैस नहीं होगा। हमने चार साल के अंदर देश के हर घर में बैंक अकाउंट पहुंचाने का काम समाप्त कर दिया है। देश के गरीब नागरिक को देश के अर्थतंत्र के साथ जोड़ने का काम समाप्त कर दिया है। हर गांव को रोड के साथ जोड़ दिया है। 500 ऑप्टिकल फाइबर से जुड़े हुए गांव थे, आज एक लाख तीस हजार गांव ऑप्टिकल फाइबर से जुड़ गए हैं। 2022 तक हर व्यक्ति को हम घर दे देंगे। 2022 तक हर व्यक्ति के घर में शौचालय और बिजली पहुंचा देंगे। ये मूलभूत परिवर्तन जो आया है, स्केल बदला है सोच का, ये bharatiya janata party की सरकार। मैं एक छोटा सा उदाहरण देने, इसरो कोई bharatiya janata party की सरकार सैद्धांतिक रूप से नहीं चलाती, हमारे वैज्ञानिक चलाते। वैज्ञानिक नेहरू जी के जमाने से इतने ही काबिल थे, परंतु कभी इसरो ने ऐसा नहीं सोचा कि दुनिया में रिकॉर्ड क्या है एक साथ उपग्रह छोड़ने का। narendra modi सरकार आने के बाद प्रधानमंत्री की प्रेरणा से लक्ष्य रखा गया कि दुनिया में एक साथ कितने उपग्रह सबसे ज्यादा छोड़े हैं, तो हुआ कि 101 छोड़े, हमने 104 उपग्रह छोड़कर दुनिया में सबसे ज्यादा सैटेलाइट छोड़ने का रिकॉर्ड अपने काम किया। तो ये सोचने का स्केल बदलने का काम 70 साल की आजादी के बाद पहली बार देश के प्रधानमंत्री ने क्या किया है और इसके कारण दुनिया को देश के देखने का नजरिया बदला है।
अमित जी, अभी आप के पहले तेजस्वी बैठे थे, वो लगातार ये कह रहे थे हमारे चाचा ने किया, हमारे चाचा ने किया, चाचा माने तेजस्वी यादव, चाचा वो नरेंद्र मो-, चाचा वो कह रहे थे नीतीश कुमार को, वो पूछ रहे थे कि देश की सीबीआई के दो बड़े अधिकारी इतने दिनों तक लड़ते रहे, झगड़ते रहे और आपने ही, आपके ही द्वारा चुने गए थे, आप क्या कहेंगे इस पे?
कौन बैठा था? देखिए, पहले एक बात समझ लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आने के बाद सीबीआई पूर्ण रूप से स्वायत्त संस्था होती है। जब bharatiya janata party की सरकार होती है, साच अर्थ में स्वायत्त संस्था होती है, क्योंकि हम दखल नहीं करते हैं। अब सीबीआई के दो अफसरों के बीच में झगड़ा हो गया, दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ कंप्लेन कर दी। जैसे ही दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ कंप्लेन की, इसका निपटारा हम कैसे कर सकते हैं? सीबीआई एक्ट में एक प्रोविजन है कि सीबीआई का मॉनिटरिंग, सीबीआई के कामकाज का निरीक्षण करने का अधिकार सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को है। हमने सेंट्रल विजिलेंस कमीशन को दोनों शिकायतें दे दी। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन ने दोनों को छुट्टी पर जाने का एक एडवाइस दिया, इसलिए दिया कि दोनों के नंबर एक और दो के पद पर रहते हुए कभी भी, कभी भी न्यूट्रल जांच नहीं हो सकती, इसलिए उन्होंने दोनों को छुट्टी पर भेजा। मीडिया ने मिस इंटरप्रिट किया, निकाल दिया, किसी को नहीं निकाला है भाई।
छुट्टी पर भेजा है। जब तक वो है सीबीआई के डायरेक्टर है, वो स्पेशल डायरेक्टर है, तब तक उनके खिलाफ जांच कैसे हो सकती है, कैसे संभव हो सकती है? तो उनको छुट्टी पर भेजा है। और अब सुप्रीम कोर्ट में भी मामला गया है।
जी।
मुझे लगता है कि तेजस्वी यादव ने भी जाना चाहिए था वहां, कांग्रेस तो पहुंची गई है। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आने दीजिए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मगर मुझे जब ये सारे सवाल कांग्रेस उठाती है तो बहुत सवाल मेरे मन में खड़े कि पास्ट भी नहीं देखते होंगे।
देखते होते तो आप जवाब क्यों दे रहे होते?
तीन तीन जजों को छोड़कर श्रीमती गांधी ने जब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तय कर दिया, तीन जजों ने इस्तीफा देने देने, देना पड़ा किसी पॉलिटिकल केस के कारण। आप सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के खिलाफ एक अर्जी लेकर, एक महाभियोग का प्रस्ताव लेकर आते हो, वो वो लोग जुडिशरी की बात कर रहे हैं, कम से कम उन्होंने नहीं करना चाहिए, इतना ही मेरा कहना है।
आप प्रधानमंत्री के कार्यालय में छापा मारने वाले थे, ऐसा मीडिया का आकलन था और जनता का मानना भी था। आप इस पे क्या कहेंगे?
देखिए, बिल्कुल अपरिपक्व और बेसलेस बात है। मीडिया ने भी जिम्मेदारी से ऐसी बातों को सुनना चाहिए, पूछना चाहिए और अपने अखबार में छापना चाहिए। मैं ये बात को स्पष्ट कर देता हूं। ये कहते हैं कि भाई राफेल पर वो कोई इंक्वायरी शुरू करने वाले थे, बिल्कुल बेबुनियाद बात है। उसके 20 दिन पहले राफेल का मुद्दा कोर्ट में चला गया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने इसका संज्ञान ले लिया था। जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया एक विषय पर नोटिस निकाल देता है तब सीबीआई कभी भी इसकी इंक्वायरी नहीं कर सकती। मैं आपको कानूनी पोजीशन बता रहा हूं, ये सबको मालूम होना चाहिए। मगर दुर्भाग्य है ना पत्रकार भी स्टडी करते हैं, ना अखबार करते हैं, ना टीवी चैनल करते हैं, राजनीतिक दल तो करते ही नहीं है, और जनता भी सबको सुनती है, हमें सुनती नहीं है।
राफेल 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 लगातार चल रहा है। राफेल पे आप प्रकाश डालेंगे? प्रकाश डालेंगे राफेल?
नहीं, मुझे क्या प्रकाश डालना है। देखिए, मैं पूरे चुनाव में सतत पूछता रहा कि कांग्रेस अध्यक्ष ने अपना सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन डिक्लेयर करना चाहिए, शेरलॉक होम्स की तरह नहीं रहना चाहिए। आप समझ रहे हैं मेरी बात? उन्होंने अपना सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन डिक्लेयर किया, इनको ये सारी सूचनाएं कहां से मिल रही? मैं कह रहा हूं गलत है। अब सुप्रीम कोर्ट में गए हैं कुछ लोग, वहां श्री राहुल गांधी गए नहीं। मैंने तो उनको कहा था, माइक में कहा था, सार्वजनिक रूप से कहा था कि आपके पास जितनी सूचनाएं हैं सारी सुप्रीम कोर्ट को दे देनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को आप कोऑपरेट करो, भ्रष्टाचार है तो। इतना चिल्ला चिल्ला कर भाषण करते हो, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में एक हलफनामा दाखिल कर दो जरा, अगर कुछ कॉन्क्रीट है तो उसमें।
एक कौड़ी का भ्रष्टाचार राफेल में नहीं हुआ है। मैं देश की जनता के सामने jagran forum के माध्यम से सबको विश्वास से बताना चाहता हूं, सुप्रीम कोर्ट में सारी बातें सरकार ने सील कवर में रख ली है। सुप्रीम कोर्ट के तीन जज की बेंच मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता में इसकी देखरेख कर रही है। मुझे पूरा भरोसा है सुप्रीम कोर्ट के न्याय पर।
संजय जी, आप कुछ पूछ रहे थे।
हाँ अमित भाई, jagran forum में आपका स्वागत है। बात को अगर 2019 पे ले जाएं तो 2019 का चुनाव क्या बीजेपी सरकार ने जो विकास किया उस पे लड़ा जाएगा या राम मंदिर या इसी तरीके के इमोशनल इश्यूज पे लड़ा
हमें दोनों इश्यू पर कोई तकलीफ नहीं है। ऑपोजिशन अपना एजेंडा तय कर दे, हम वो इश्यू पर लड़ने के लिए तैयार हैं, क्योंकि विकास के मामले में भी वो हमसे स्पर्धा नहीं कर सकते और राम मंदिर पर तो उनको बोलने का अधिकार ही नहीं है। हम फर्मली मानते हैं कि उसी जगह पे राम मंदिर होना चाहिए, भव्य राम मंदिर होना चाहिए, और ये हमारा चुनावी घोषणा पत्र में देश की जनता से किया हुआ वादा है। कांग्रेस ने कोर्ट के सामने, कांग्रेस के वकील है, कांग्रेस पार्टी के नेता जो वकील हैं कपिल सिब्बल जी ने कहा इसको 19 के बाद चलाओ। क्यों लेट करना चाहते हो, क्यों देरी करना चाहते हो? देश का सबसे पुराना मुकदमा है, सबसे वृद्ध मुकदमा है, क्यों नहीं चलना चाहिए? हमारी सरकारों के वकील ने कहा है केस इमीडिएट चलना चाहिए और तुरंत इसका फैसला आना चाहिए। कांग्रेस को बहुत शौक है तो ये मुद्दा लेकर जाए जनता में, हम जवाब देंगे। और किसके समय में लटका है मुकदमा? आजादी के पहले का मुकदमा है, अब तक क्यों जजमेंट नहीं आया? कौन दोषी है इसके लिए? सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पार्टी, क्योंकि वो अपनी वोट बैंक की पॉलिटिक्स करना चाहते हैं। हम मानते हैं कि वोट बैंक की पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए। वहां पर भव्य राम मंदिर इमीडिएटली, तुरंत और बिना किसी देरी से बनना चाहिए।
आपने, आपने सभी सांसदों को संसद में उपस्थित रहने के लिए कहा है अगले सदन में, अगले, अगले सत्र में। क्या इस सत्र में आप राम मंदिर का मुद्दा लाने वाले हैं?
देखिए, ये अब पार्टी का फोरम तय करेगा, अभी इस पर हाँ या ना में विचार नहीं हुआ है, मगर सांसदों को उपस्थित रहना ये रूटीन बात है। सांसदों को कोई पार्टी ऐसे कहती है कि मत उपस्थित रहो, ऐसा ही पत्र भेजते हैं भैया कि उपस्थित रहो।
जाएगा? जो अभी आपने दौरे किए rajasthan, छत्तीसगढ़ और तमाम उन प्रदेशों में जहाँ विधानसभा चुनाव, कौन से ऐसे मुद्दे आपको प्रतीत हुए जो कि अब वोटर को लग रहा है कि विकास होने के बावजूद भी एक पेचीदे या फंसे हुए मुद्दे हैं जिस पे कि विपक्ष आपको कहीं ना कहीं घेर सकता है?
देखिए, विकास निरंतर प्रक्रिया है, कभी समाप्त न होने वाली प्रक्रिया। रोड नहीं बनता है तब रोड चाहिए होता है, रोड बन जाता है तो रोड के अंदर गड्ढा भरा है उसको भरने की बात होती है, रोड बनने के बाद मेरे गांव तक रोड आ जाए वो होता है, और रोड गांव तक पहुंचने के बाद घर तक आ जाए वो अपेक्षा होती है, होनी भी चाहिए लोकतंत्र में, क्यों नहीं होनी चाहिए।
परंतु कंपैरिजन करने की भी कला हमारी देश की जनता के पास है। उन्होंने कांग्रेस की भी सरकारें देखी है ना। 24 घंटा बिजली गांव में पहुंचने का अगर किसी को श्रेय जाता है इस देश के अंदर तो केवल और केवल bharatiya janata party को जाता है। सबसे पहले गुजरात में हमने शुरू किया, उसके बाद में जहां-जहां bharatiya janata party की सरकार आई 24 घंटा बिजली पहुंचाने की शुरुआत की। क्यों गांव के लोगों को बिजली का फायदा नहीं मिलना चाहिए? ये सोच ही नहीं थी, समस्या में उलझाए रखने की सोच थी। इसलिए मैं मानता हूं कि ये सारा चीजें जो हुई है वो जनता को मालूम है। और संजय भाई, मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमारी राज्य सरकारें और केंद्र सरकार के मिलकर 22 करोड़ लाभार्थी हैं जिनको कुछ न कुछ कंक्रीट हमने दिया है। सिर्फ परिपत्र नहीं दिया है, गैस का सिलेंडर दे दिया, आठ करोड़ लोगों, छह करोड़ लोगों को गैस का सिलेंडर दे दिया, आठ करोड़ लोगों को शौचालय दे दिया, दो करोड़ लोगों को घर दे दिया, ढाई करोड़ लोगों के घर में बिजली पहुंचा दी। इस तरह से कंक्रीट कुछ दिया है। और आपकी इंफॉर्मेशन के लिए लास्ट टाइम हमारी सरकार साढ़े सत्रह करोड़ वोट से बनी थी और बाईस करोड़ लोगों को हमने कुछ पहुंचाया है। बाकी का काम आप हम पर छोड़ दीजिए।
15 लाख रुपए आपने नहीं दिए। सारे विपक्षी दल पूछते हैं कि 15 लाख रुपए कहाँ गए।
देखिए, मोदी जी ने जो कहा उसको, उसके हार्द को समझना चाहिए। पंद्रह लाख रुपये किसी के बैंक अकाउंट में नहीं जाते हैं, किसी के घर में गैस बनकर जाते हैं, किसी के घर में टॉयलेट बनकर जाते हैं, किसी के घर में घर ही बनकर चले जाते हैं। ये पहुंचे ही है भैया। और पंद्रह लाख लाने की जो प्रक्रिया होती है, इसमें आज आप कांग्रेस का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा होगा, वेंडेटा पॉलिटिक्स है, ये पॉलिटिक्स है, वो पॉलिटिक्स है, अफसर समझे हवाएं बदलती है। अफसर समझ ही चुके हैं कि हवा बदल गई है, अब चोरी नहीं चलेगी।
2019 का सेमीफाइनल मान रहे हैं इन पांच राज्यों के चुनाव को। 2019 का सेमीफाइनल मान रहे हैं इन पांच चुनाव के रिजल्ट को।
देखिए, हमारे यहाँ राज्य सरकारों के जो चुनाव होते हैं उसकी केंद्र पर निश्चित असर पड़ती है और केंद्र की असर भी राज्य सरकारों के चुनाव पर पड़ती है। और 2014 से जितने भी चुनाव हुए, ये पांच चुनाव को भी गिन लीजिएगा, ये सबका असर 2019 के चुनाव पर जरूर पड़ेगा। और 2019 में देश की जनता ने ये तय करना है कि देश का प्रधानमंत्री कौन बनेगा, narendra modi बनेंगे या इस ओर से कोई व्यक्ति तय होगा, तय होगा तो वो बनेगा। मैंने एक मायावती जी का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा था जिसमें स्पष्टता के साथ, कोई कंफ्यूजन के बगैर मायावती जी बता रही थी कि बसपा नहीं चाहती कि देश में मजबूत सरकार हो, बसपा चाहती है कि देश में मजबूर सरकार हो।
मैं चार बार बोल चुका हूं कि श्री राहुल गांधी जी स्पष्ट करें कि देश में वो मजबूर सरकार चाहते हैं या मजबूत सरकार चाहते हैं, मगर वो नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब कि वो सहमत है सुश्री मायावती जी से। और मैं देश की जनता को पूछना चाहता हूं कि आपको मजबूर सरकार चाहे जिसकी मजबूरी में सब भ्रष्टाचार कर पाए, या आपको मजबूत सरकार चाहिए जो किसी को न छोड़े और देश का विकास करे। ये देश की जनता ने तय करना है। और ये मजबूर और मजबूत, ये मजबूर और मजबूत दो शब्दों के बीच में ही उन्नीस का चुनाव होने वाला है। देश की विदेश नीति कैसी हो, देश की रक्षा नीति कैसी हो, देश की सीमाओं की सुरक्षा कैसे बने, देश के बच्चों को आर एन डी का प्लेटफॉर्म कैसे दिया जाए, स्किल इंडिया के माध्यम से देश के बच्चों को कैसे आगे, ये सारी चीजों को छोड़कर एक मजबूर सरकार ला दो, क्योंकि सब इकट्ठा बैठकर भ्रष्टाचार करते रहे, कोई किसी को कुछ न बोले। और एक और एक ऐसी सरकार है जिस सरकार का संज्ञान सबने देना पड़ता है। दावोस के अंदर आज तक भारत के प्रधानमंत्री का कभी भाषण भी नहीं हुआ। यहां से उनके पीआर वाले पहले तो आप सबको भी ले जाते थे तो आपको मालूम होगा, पीआर वाले जाते थे किसी के साथ कॉफी टोस्ट पीता हुआ, कुछ हाथ मिलाता हुआ, फोटो आ जाए तो थोड़ी हड़बड़ी में लेकर भेज देना।
पहले जी
अमेरिका के राष्ट्राध्यक्ष होने के बावजूद भी दावोस परिषद का उद्घाटन भाषण करने का सम्मान भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को मिला है। वो बताता है कि देश का रसूख कितना बड़ा है। और मैं मानता हूं मित्र मिश्रा जी, मैं मानता हूं कि देश के सम्मान को बहुत ऊपर पहुंचाने का एक भगीरथ प्रयास ये साढ़े चार साल के समय में हुआ
चलिए, मैं दो सवाल आखिरी पूछूंगा, उसके बाद जनता आपसे पूछेगी। मेरा आखिरी, मैं चलिए आखिरी सवाल ही पूछता हूँ। आप ये बताएं, क्या मैं भविष्य में देश के भावी प्रधानमंत्री से बात कर रहा हूँ?
है। ऐसा होता है कि bharatiya janata party में व्यक्ति तय नहीं करती है कि कौन क्या होगा। और जहां तक प्रधानमंत्री का सवाल है, मेरी पार्टी में मुझसे सीनियर कम से कम पंद्रह पंद्रह लोग हैं और इतनी मुझ में अकल है कि इतनी सीनियरिटी कभी तोड़ी नहीं जाती।
धन्यवाद अमित भाई। मैं अब ये मंच जनता को देना चाह रहा हूँ, लेकिन सवाल वही पूछेगा जिसको हम आइडेंटिफाई करेंगे। आशुतोष जी, चलिए आप पूछिए।
अमित भाई, आपका स्वागत है। मैं जानना चाहता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी अयोध्या कब जाएंगे?
वो तय करेंगे तब जरूर बता देंगे आपको।
गुड इवनिंग अमित जी, मैं नेहा शालिनी दुआ, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की संयोजिका हूँ bharatiya janata party से। मेरा सवाल ये है कि केजरीवाल जी दिल्ली सरकार के दुनिया भर में ढिंडोरा पीटते हैं अपने मोहल्ला क्लिनिक को लेकर, अपनी बिजली फ्री कर दी या पानी फ्री कर दिया, तो हमारी सरकार इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे हमारे लोग जाके क्यों नहीं उनका ये नकाब वाला चेहरा खोलते कि आपके मोहल्ला क्लिनिक में घोड़े बंधे होते हैं, गधे बैठे होते हैं, तो ये सब हम लोग क्यों नहीं कर पा रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट में?
मनोज जी बैठे हैं, सुन ही रहे हैं, करेंगे।
चलिए भाई आप पूछिए, लेकिन सवाल क्रिस्प हो।
हेलो सर, सवाल सर, मैं सवाल सर इधर से
ए- एक सेकंड पहले अग्रवाल जी का ले लो, महत्व का सवाल है।
ठीक है सर।
जो सवाल मिश्रा जी ने पूछना चाहिए था, मेरी शर्म में शायद नहीं पूछा है उन्होंने।
महागठबंधन के बारे में आपकी स्पष्ट राय क्या है? क्या बनेगा?
बैठ जाइए, मैं बताता हूं। अच्छा हुआ आपने सवाल पूछ लिया। देश भर के लोगों के मन में भी ये असमंजस स्थिति है, ये महागठबंधन ढकोसला है, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। आप मुझे बताइए, मध्य प्रदेश के चुनाव में अगर ममता बनर्जी भाषण करने आए तो मध्य प्रदेश के चुनाव पर क्या गुणात्मक परिवर्तन हो पड़ सकता है? देवगौड़ा जी छत्तीसगढ़ चले जाएं तो क्या परिवर्तन पड़ेगा? चंद्रबाबू जी rajasthan चले जाएं तो क्या परिवर्तन पड़ेगा? और अखिलेश यादव तेलंगाना चले जाए तो क्या परिवर्तन? ये सब अपने अपने राज्य के नेता हैं भाई, हमारे सामने लड़े हैं, हमारे सामने हारे हैं और उनको हराकर हम यहां आए हैं। सिर्फ एक मंच पर से हाथ मिलाकर खड़ा करने से वोटों का योग नहीं होता है। ये पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स केमिस्ट्री होती है, फिजिक्स नहीं होती है। 100 ग्राम के अंदर 100 ग्राम ऐड कर दो तो 200 नहीं होता है। यहां दो पदार्थों को इकट्ठा कर दो तो संयोजन होकर तीसरा ही पदार्थ बन जाता है, इनको मालूम नहीं है। गठबंधन, गठबंधन का वास्तविक इफेक्ट पॉलिटिकली एक ही स्टेट में पड़ सकता है, उत्तर प्रदेश में पड़ सकता है। ये दोनों पार्टियां अगर इकट्ठा होती है तो एक बड़ी चुनौती bharatiya janata party के लिए खड़ी होती है। मगर bharatiya janata party विगत कई चुनावों से 44-45% वोट प्राप्त करी है। हमें 6% वोट का फासला काटना है। ये दो पार्टियों के कॉन्ट्राडिक्शन के वोट 6% से ज्यादा होते हैं और हमारे संगठन को हमने और मजबूत और पैना बनाया है। bharatiya janata party उत्तर प्रदेश में 51% की लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है। जिसको इकट्ठा होना है वो हो जाए।
सर एक सवाल।
अमित शाह जी, एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ।
प्रशांत जी, प्रशांत जी एक सवाल सर इधर से।
एक भ्रष्टाचार मैं देख रहा हूँ पिछले चालीस साल से सुनते आ रहे हैं कि भ्रष्टाचार बढ़ता ही जा रहा है, और भ्रष्टाचार का जवाब में जब भी कोई पार्टी जवाब देती है तो वो सरकार दूसरी सरकार पर तोहमत लगा के अपने भ्रष्टाचार को दबा देती है। ये मुझे समझ नहीं आया कि एक दूसरे की राजनीति में मतलब थोड़ा स्तर गिरना चाहिए।
बैठिए, मैं बताता हूँ। देखिए, भ्रष्टाचार के खिलाफ हमारी सरकार केंद्र के में बनने के बाद हमने कुछ कॉन्क्रीट स्टेप लिए हैं। जैसे बेनामी संपत्ति का कानून, कानून बन गया, रूल्स नहीं बनते थे। क्यों नहीं बनते थे? क्योंकि रूल्स बनाने वाले ही बेनामी संपत्ति रखते तो रूल्स कैसे बनेंगे? हमने कानून भी बदल दिया, कठोर किया और रूल्स भी बना दिए, और 6000 करोड़ से ज्यादा संपत्ति आज अटैच हो चुकी है। और ये कहते हैं, मैं सुनता हूं कांग्रेस अध्यक्ष जी को, ये भाग गए, वो भाग गए, फला भाग गए, ढिका भाग गए, चार पांच छह नाम उन्होंने रट लिए हैं। मेरा इतना ही पूछना है कि सारे लोग जो भागे हैं, इनके लोन आपके समय में दिए गए, बार बार रिपीट किए गए। आपके समय में तो भागते ही नहीं थे क्योंकि आपके पास भाग बटाई थी। हमने कठोर कार्रवाई करी इसलिए भागे हैं। आपके समय में किसी को भागने की जरूरत नहीं थी जिन्होंने, जिन्होंने गलत काम किया था। क्यों नहीं भागते थे बताइए तो जरा। एक भी भागा है कांग्रेस के समय में? एक भी भागा है भैया? इसलिए नहीं भागा है कि उनके संरक्षण में थे। अब सत्ता का संरक्षण नहीं है, उनको भागना पड़ा है। और वो मानते हैं ऐसे चुनाव नहीं चलने वाला है। देश की जनता सब समझती है, सब जानती है, सोचती भी है, और हम भी बताएंगे हमारा पक्ष। उनको मालूम पड़ेगा कि दो प्लस दो चार कैसे हो जाए।
अमित जी, अमित जी, bharatiya janata party संगठन के चुनाव में अध्यक्ष का चुनाव दो साल के लिए होता है, दो टर्म होता है, दो, दो टर्म पूरा करते हैं अध्यक्ष। आपका छह महीने के लिए एक्सटेंड हुआ है दो साल के बाद, क्या इस चुनाव की दृष्टि से, अ, बढ़ाया गया है कार्यकाल या आगे सं-, संविधान में कोई संशोधन होगा आपके?
ना ना, कोई संविधान में संशोधन नहीं होना है। ये चुनाव के कारण बढ़ाया गया है क्योंकि लोकसभा चुनाव जब आते हैं तब बहुत सारी चीजें कंसिडरेशन में आती है, तो शुद्ध रूप से संगठनात्मक काम करने वाले मंडल से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष तक के चुनाव वोटों की प्रभाव में ठीक नहीं हो पाएंगे, ऐसा सोचकर उसको छह महीने बढ़ाया गया है। इसके बाद यही संविधान के तहत चुनाव होंगे।
हाँ, आलोक, आलोक, नहीं नहीं एक मिनट, आलोक, आलोक मिश्रा।
हेलो अध्यक्ष जी, मेरा एक सवाल है।
मैं समझाता हूं आपको, बैठ जाइए। bharatiya janata party जो वंशवाद का मुद्दा उठाती है, वो वंशवाद का मुद्दा का मतलब है कि पार्टी के अध्यक्ष या तो प्रधानमंत्री बनने के लिए एक परिवार में जन्म लेना पड़ता है। आप मुझे बताइए, सोनिया गांधी जब छोड़ रही थी, एक हवा में बन गया था कि अब छोड़ना पड़ेगा, चुनाव करना पड़ेगा, चुनाव आयोग ने एक अंतिम तिथि दे दी थी, तो आपके किसी के मन में दुविधा थी कि कौन अध्यक्ष बनेगा? जरा बताइए, किसी के मन में थी? देश भर को मालूम था कि राहुल जी बनेंगे। इसको वंशवाद कहते हैं। अब मेरे बाद अध्यक्ष कौन बनेगा कोई बता सकता है क्या? इसको वंशवाद नहीं कहते हैं। आप समझ में आ गया मामला? एमएलए या काउंसिलर का चुनाव लड़ना वंशवाद नहीं है, पार्टी पर पकड़ रखना वंशवाद है। समाजवादी पार्टी के अगले नेता कौन होंगे तो मुलायम, अरे अखिलेश जी के बेटे होंगे, वो तय ही है आज। पहले मुलायम जी थे, अब अखिलेश जी, अब उनके बेटे होंगे, ये तय ही होता है। इसको वंशवाद कहते हैं। समझ गए आप या और एक्सप्लेन करूं?
अमित जी, अमित जी, अम, अम, अमित जी, एक ये विपक्ष का आरोप लंबे अभी काफी लग रहा है कि देश की संवैधानिक संस्थाएँ कमजोर की जा रही हैं।
अमित जी, अमित जी, इस सत्र
अब उसको विचारधारा से कुछ लोग जोड़ के आरोप लगाते हैं कि पहले कुछ था, अब उसका भगवाकरण हो रहा है, संस्थाओं को जानबूझकर डैमेज किया जा रहा है, कोर्ट के फैब्रिक को तोड़ा जा रहा है। तो संवैधानिक संस्थाओं का साढ़े चार साल की दृष्टि से
भाई साहब बहुत बड़ा सवाल पूछ रहे, एक उदाहरण मुझे जरा बता दीजिए आप।
नहीं, मैं नहीं, एक आरोप है, लेकिन
मगर आरोप का कोई आधार तो होना चाहिए ना, आप आरोप को कैसे एक्सटेंड करते हो?
विपक्ष का आरोप है। आप बताइए कि क्या लगता है कि चारे चार में साल में और मजबूत हुई हैं संस्थाएँ या?
मैं, मैं आपको पहले बताता हूं, ये आरोपों का कोई आधार नहीं है, आपके पास हो तो जरा बता दो। और ये कह रहे हैं कि संस्थाओं को भगवा करे, क्यों भगवा मानते हैं? उनको संस्थाओं में जाने का अधिकार नहीं है, हरे वालों को ही है, वो देश के नागरिक नहीं है क्या?
अमित जी, इस सत्र के पहले अभी छोटे राज्यों पर जवाब दे रहे थे हरियाणा के मुख्यमंत्री जी, उन्होंने कहा था छोटे राज्य बनने चाहिए, छोटे राज्यों का विकास होता है। अटल जी के समय पर तीन नए राज्य बने थे और वो बहुत विकसित हुए। अभी इस समय बुंदेलखंड या विंध्य, इन सब की मांगें चल रही हैं, तो क्या bharatiya janata party नए राज्यों पर आगे कुछ विचार करेगी?
तत्काल, तत्काल एजेंडे में ऐसा कुछ नहीं।
देखिए, ये बहुत सेंसिटिव मामला है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मैटर सुप्रीम कोर्ट ने सीज किया हुआ है और अध्यादेश पहले लाया गया था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया है। पहले कानून बनाया गया था नरसिम्हा राव जी की सरकार में, उसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज किया है। तो सारी चीजों को मिल मिलाकर एक बार इस पर एक लीगल माइंड भी अप्लाई करने, करना पड़ेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव माइंड भी अप्लाई करना पड़ेगा और कोर्ट के जो मैटर है उसको मिलाकर एक बार इस पर गंभीरता से सोचना पड़ेगा।
मेरा सवाल
आ, मेरा प्रश्न
संजय मिश्रा, संजय।
मेरा सवाल मेरा सवाल अमित जी ये है कि bharatiya janata party अपने को संस्कारों वाली पार्टी कहती है और
भैया कहती नहीं है, हम है।
पर जो जो राजनीतिक विमर्श है, राजनीतिक विमर्श का जो स्तर है, आपको क्या लगता नहीं है कि राजनीतिक विमर्श का स्तर आपके संस्कारों के अनुरूप नहीं दिख रहा?
क्या राजनीति
जो राजनीतिक विमर्श है, जो उसका स्तर जो गिर रहा है, वो आप, आपके
विमर्शों का
ए, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक, एक मिनट।
संस्कारों के स्तर से नीचे जा रहा है।
ऐसा है कि जब चुनाव चलते हैं तो स्तर कोई एक व्यक्ति संभाल नहीं सकता है, एक पार्टी संभाल नहीं सकती है। स्तर गिराने की शुरुआत कौन करता है, वहां मूल तक जाना पड़ेगा और मुझे लगता है मीडिया ने मूल तक जाना चाहिए। हर समस्या का पहले किसने आगाज किया वो देखना पड़ेगा, क्योंकि एक वाक्य बोलने से हेडलाइन मिल जाती है तो सब बोलते हैं, मगर शुरुआत किसने करी है वो जरूर देखना चाहिए। और मैं मानता हूं कि bharatiya janata party ने कहीं पर भी शुरुआत करी है तो हमारे लिए चिंतनीय है और हमें इस पर सोचना चाहिए। मगर मेरे संज्ञान में एक भी केस ऐसा नहीं है जहां शुरुआत bharatiya janata party ने।
सर, मैं दिल्ली का एक नागरिक हूँ, राइट हैंड साइड में आपके।
हेलो सर, मेरा एक सवाल है सर।
हेलो सर, मैं दिल्ली का एक आम नागरिक हूँ। आपके कुशल नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में bharatiya janata party ने 73 सीट्स आपके अलायंस को मिलाकर के जीती, 282 में से जो पूरे भारतवर्ष में जीती थी। आपके कुशल नेतृत्व में वो 73 सीट्स का योगदान था। उसके बाद आप अध्यक्ष बने। आपके अध्यक्षीय कार्यकाल में bharatiya janata party ने लगातार निरंतर अनेकों राज्यों में अपनी सरकारें बनाई, जहां कभी नहीं थी वहां भी बनाई। लेकिन दिल्ली में, लेकिन दिल्ली, लेकिन दिल्ली में हम हार गए, bharatiya janata party हार गई।
भैया सवाल पूछे आप, सवाल।
उसका आप किस प्रकार से समीक्षा देखते हैं और जो अभी पिछले दिनों में लगातार उनकी जो परफॉर्मेंस और प्रोग्रेस है उसको आप किस प्रकार से देखते हैं?
देखिए, एक नए प्रकार का लोक लुभावन वादों का पॉलिटिक्स केजरीवाल जी लेकर आए थे। क्लीन सेट थी और दिल्ली की जनता ने उनको मौका दिया। हमने इसका संगठनात्मक एनालिसिस पूरा किया है और उसके सुधार के लिए जो कुछ भी करना चाहिए वो किया भी है। उसके बाद में तीन एमसीडी के चुनाव आए और तीनों एमसीडी के चुनाव में bharatiya janata party को पूर्ण बहुमत दिल्ली की जनता ने ही दिया है।
अब लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं, वो भी लड़ेंगे, हम भी लड़ेंगे। दिल्ली की जनता को तय करना है कि किसके साथ रहना है।
सर मेरा एक सवाल है।
अध्यक्ष जी, एक प्रश्न है, यहाँ प्रश्न है।
हेलो सर, करीब चार करोड़ मथुआ नमशूद्र कम्युनिटी के पीपल्स है जो लोग बांग्लादेश से आए थे, अभी उसमें से करीब ट्वेंटी परसेंट यानी कि एट्टी लाख लोगों को अभी नाग, इंडिया का नागरिकता नहीं मिला है, उनको क्या मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा? इसके
narendra modi सरकार एक बिल लेकर आई है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल 2016। उसमें हमने एक प्रोविजन किया है कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ये तीनों राज्यों से हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन और क्रिश्चियन, ये पांच कम्युनिटी के जितने भी लोग यहाँ आते हैं वो घुसपैठिए नहीं माने जाएंगे, उनको शरणार्थी माना जाएगा, क्योंकि वहाँ उनके साथ जो दुर्व्यवहार होता है उसके कारण वो शरण में आते हैं और उनको नागरिकता प्रदान की जाएगी। ये बिल अभी पेंडिंग है, ये होते ही मथुआ समुदाय की सारे समस्याओं का समाधान हो जाएगा।
अध्यक्ष जी, एक प्रश्न है।
अमित जी,
मिशेल को जब एक्सट्रेडिट किया गया दुबई से ऑगस्टा वेस्टलैंड के विषय में, उसके बाद से जिस प्रकार के कांग्रेस पार्टी के संबंधित वकील माने ना माने उसका प-, प-, बचाव कर रहे हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता बहुत ज़्यादा नर्वस हैं, घबराए हुए हैं, कांग्रेस पार्टी लग रही है कि जैसे मिशेल उनका अपना है। तो इस पे मैं चाहता हूँ आप देश को अपने विचार रखें कि ये कांग्रेस की जो न-, नर्वसनेस का क्या कारण है और ये कांग्रेस जो कर रही है कितना देश के लिए विरोधी है। अ, मैं अभिषेक मिश्रा बीजेपी का कार्यकर्ता हूँ।
नहीं, मैं नर्वस नहीं हूं, वो नर्वस है, इससे समझ जाना चाहिए क्या मतलब है। <laughs> हमें कोई डर नहीं, मिसेल को जो कहना है वो कहे, उनको डर है कि मिसेल क्या कहेगा।
अमित जी, मैं एक सवाल दिल्ली के एक नागरिक की हैसियत से पूछना चाहता हूँ कि जो प्रधानमंत्री की या केंद्र सरकार की जो जनहित की योजना होती है उसको अगर कोई राज्य सरकार लागू ना करे, जैसे आयुष्मान दिल्ली में लागू नहीं हुआ और दिल्ली के सवा करोड़ आबादी के साथ वो छलावा हुआ, तो ऐसे में जनता क्या करे, उसका क्या समाधान है?
देखिए, इसका समाधान चुनाव में परिवर्तन करना ही है। आयुष्मान भारत योजना इतनी जनउपयोगी योजना है जिसके अंदर पांच लाख तक का सभी आरोग्य का खर्चा गरीब लोगों का, दस करोड़ परिवार और पचास करोड़ नागरिकों का पांच लाख तक का पूरा खर्चा केंद्र सरकार उठा रही है। श्री केजरीवाल को डर है कि अगर ये योजना अमल में ला दिए तो मोदी जी की पॉपुलैरिटी बढ़ जाएगी, मगर हमने हर झुग्गी झोपड़ी में, हर गरीबों के बीच में जाकर ये बात स्पष्टता से कही है कि श्री केजरीवाल की सरकार के कारण आपको इस योजना का फायदा नहीं मिल रहा है। और ये योजना इतनी बृहद और व्यापक तरीके से बनाई है कि दिल्ली का नागरिक उड़ीसा गया वहां पर भी कुछ हुआ, कोई नौकरी के लिए गया, कुछ भी करने गया, तो उड़ीसा में भी जो अस्पताल है इसमें 5 लाख तक का खर्चा फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। उड़ीसा का नागरिक सूरत में नौकरी करता है या मुंबई में नौकरी करता है तो उसको भी 5 लाख तक का पूरा खर्चा फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। परंतु ये दोनों सरकारें और तेलंगाना सरकार तीनों आयुष्मान भारत को स्वीकार नहीं करते।
अमित जी, मेरा नाम श्रीओम गौतम है। मेरा एक सवाल है कि 2010 से भारत के अंदर लोकपाल को लेकर बड़ा आंदोलन हुआ था। अभी 14 में आपकी सरकार आई, 18 आ चुका है, साढ़े चार साल आपके बीत चुके हैं। लोकपाल को लेकर अभी कोई उम्मीद नहीं लग रही है, और क्या अगर अगली बार आएगी तब भी शायद नहीं कहा जा सकता, क्योंकि आपने एक उसमें क्लॉज लगा रखा है विपक्ष के नेता का। विपक्ष का नेता नहीं होगा तो क्या अगली बार भी ऐसा होगा?
पहले मेरी बात समझ लीजिए, आपके पास आधी अधूरी जानकारी है। हमने विपक्ष के नेता के क्लॉज को सुधारा है। कैसी स्थिति में कि विपक्ष के नेता का स्टेटस किसी के पास नहीं होता तो सबसे बड़ी पार्टी के नेता इसमें अपेक्षित होंगे। कांग्रेस ने बहिष्कार नहीं करना चाहिए, आना चाहिए उसमें। 44 सीट मैंने करी है क्या? देश की जनता ने करी है भैया, मैंने कहां करी है? और आप मुझे बात बताइए, कमेटी के मेंबर के नाते, कांग्रेस पार्टी के नेता के नाते आप बैठो या विपक्ष के नेता के नाते, नाते बैठो, क्या फर्क पड़ता है? वो राजनीति कर रहे हैं, लोक, लोकपाल को नियुक्ति करने से रोक रहे हैं। इन्होंने तब ए, ए, ए,
अमित जी, लेकिन अगर अगली बार भी ऐसा होता तो क्या ऐसी स्थिति आएगी?
ए, कांग्रेस पार्टी को पूछो ना भाई, मुझे क्यों पूछ रहे हो
नहीं, लोकपाल तो देश को चाहिए ना भ्रष्टाचार के विरुद्ध।
आप? मगर रोक कौन रहा है? वो आपका एड्रेस गलत है, मैं नहीं रोक रहा ना
एड्रेस नहीं है तो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है सर, 2000 में ट्रीटी साइन हुई थी।
भैया।
भैया। मैं आपसे विवाद नहीं कर सकता, आप पूरी स्थिति नहीं बदल सकते।
Thank you.
अध्यक्ष जी
पहले जब कानून आया था तब विपक्ष के नेता का प्रोविजन था, विपक्ष के नेता बनने के लिए 10% सीट चाहिए, तो 54 सीट आए नहीं, 44 आए, तो हमने क्लॉज बदल दिया कि विपक्ष का नेता नहीं होता है ऐसी स्थिति में जो सबसे बड़ी पार्टी है उसका नेता वहां बैठे, बाद में उनको बैठना चाहिए। वो नहीं चाहते हैं कि लोकपाल आए क्योंकि अभी भी 2014 का भूत उनको डरा रहा है।
नमस्कार, मैं डॉक्टर विवेक गुप्ता हूँ। अध्यक्ष जी, मैं आप I am personally very much impressed by the performance of BJP during last four and half years. मैं अगर पर्यायवाची दूं, अगर अपने प्रधानमंत्री अर्जुन है तो आप कृष्ण हैं, वो अगर राम है तो आप लक्ष्मण हैं। मैं जानना चाहता हूं, I want to know that two thousand two zero one nine will be a bigger challenge, do you think, as compared to 2014, or it will be much easier task for you to come back to power?
<laughs> चलिए भाई, 2019 के चुनाव में हम अभी से बड़े बहुमत के साथ नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में bharatiya janata party और एनडीए की सरकार बनाएगा, अभी से बड़े बहुमत के साथ, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। मैं आपको दावे से कह सकता हूं, सबसे ज्यादा घूमने वाला नेता मैं हूं। देश के कोने-कोने में जाता हूं, नीचे के गरीब से गरीब लोगों से लेकर तो गुप्ता जी जैसे लोगों के साथ भी कॉफी पीता हूं मैं। मुझे देश का सेंस मालूम है। bharatiya janata party पूर्ण बहुमत के साथ एनडीए की सरकार बनाने जा रही है।
या अमित जी इधर जी।
अभी तक अमित जी, अभी तक आपको माना जाता था कि आप बहुत अच्छे रणनीतिकार हैं।
अब बदल हो गया है कुछ?
अब नहीं नहीं, सुनिए तो मेरी बात तो सुनिए, बहुत अच्छे रणनीतिकार हैं।
हाँ अमित जी,
आप उस रणनीति के नाते बताइए कि 24 में आप प्रधानमंत्री बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं?
क्या?
2024 में।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता भाई। दे, देखिए, मेरी पार्टी में बहुत बड़ी सीनियोरिटी की लाइन है भाई। मेरी पार्टी ऐसे नहीं चल सकती है। ये bharatiya janata party है। कम से कम bharatiya janata party के पंद्रह नेता मुझसे सीनियर है भाई। ना मैं तोड़ना चाहता हूं, ना तोड़नी चाहिए इस तरह से सीनियर।
या अमित जी इधर सामने,
और इसमें मैं बहुत क्लियर हूं। आप गुगली डालने का प्रयास कर रहे हो, मगर मैं गुगली को अच्छे तरीके से खेलता हूं, आप चिंता मत करो।
या अमित जी सामने सर, अमित जी इधर,
एक सवाल, एक सवाल
केवल, केवल दो सवाल
एक, हाँ सामने
सर, सर एक इधर से क्वेश्चन सर।
भैया,
सर, अभी
अमित, अमित, अमित,
एक मिनट, एक मिनट, पहले आप पूछ लीजिए फिर आप, बस।
अमित, अमित सर, प्रशांत जी तो 2024 का पूछ रहे थे, मैं सिर्फ 2019 के बारे में पूछना चाहूँगा कि आप क्या सरकार में आपका कोई रोल हम देख सकते हैं 2019 में? जिस तरह से आपने पार्टी को कुशलता से संभाला, क्या वो कुशलता हमें सरकार में भी दिखेगी? और एक छोटा सा सप्लीमेंट्री और सर, आ, कल सुबह विश्व हिंदू परिषद और संघ के कुछ का, का, बड़े नेता मिलकर बहुत बड़ा रामलीला मैदान में राम मंदिर के लिए कार्यक्रम कर रहे हैं और 11 तारीख से संसद का सत्र शुरू हो रहा है, तो क्या राम मंदिर के मुद्दे पर हम कुछ आगे मामला बढ़ता देख सकते हैं?
नहीं, जरूर बढ़ना चाहिए। मैंने कहा ना, तुरंत ही वहां राम मंदिर और भव्य राम मंदिर बनना चाहिए, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं।
या अमित जी अभी हाल में दो सी,
भैया आखिरी सवाल है, आखिरी सवाल।
या अमित जी अभी हाल ही में दो सीनियर ब्यूरोक्रेट्स ने अपने स्टेटमेंट दिए। एक है अरविंद सुब्रमण्यम, जिन्होंने कहा कि डिमोनेटाइजेशन, चलिए दूसरे हैं OP Rawat, chief election commissioner, उन्होंने कहा कि अभी इलेक्शन में जो नोटबंदी का उम्मीद थी वो नहीं हुआ, करप्शन उतनी रही है, 200 करोड़ पकड़े गए।
वो ब्यूरोक्रेट्स नहीं है। 200 करोड़ पकड़ा जाना, इसे नोट, नोटबंदी सफल हुई या नहीं हुई नहीं होता है। रावत साहब रिटायर्ड होने से पहले कुछ बोलते तो अच्छा था।
संजय जी आप एक मिनट, एक मिनट भैया, संजय गुप्ता जी
अ, भाई साहब, मैं
भैया, ये दो देशों के मामले का सवाल होता है, इसमें यूनिलेटरली कुछ नहीं कर सकते आप।
धन्यवाद, धन्यवाद भैया, धन्यवाद।
मैं।
संजय जी को हैंड ओवर कर रहा हूँ।
भाई साहब, अ, मैं आपसे एक एक सवाल पूछना चाहूँगा कि आपका आपका अपना एक जो स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग है और प्रधानमंत्री मोदी जी का जो स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग है उस पर भी विपक्ष कई बार बहुत कटाक्ष करता आया है कि वो ऑटोक्रेटिक है और डिक्टेटर तक की बातें की गई।
मैं बैठ जाओ भैया।
क्या आप ऑडियंस को एक्सप्लेन करेंगे कि कितनी लोकतांत्रिक है ये प्रक्रिया?
देखिए, फर्मनेस और ऑटोक्रेसी दोनों के बीच में बड़ा अंतर होता है। मैं मानता हूं देश के हर नेता ने फर्म होना चाहिए, अपनी बातों पर, अपने सिद्धांतों पर, अपनी पॉलिसी पर अड़ीग रहना चाहिए, लचीलापन नहीं रखना चाहिए। अगर फर्मनेस को ऑटोक्रेसी कहते हैं तो स्वागत है ऐसी ऑटोक्रेसी का, मगर मैं मानता हूं कि फर्मनेस को आइडेंटिफाई करने के लिए भीतर के अंदर एक नज़र चाहिए, भीतर के अंदर एक एनालिसिस करने की क्षमता चाहिए। और ये देश का बड़ा दुर्भाग्य रहा कि किसी ने फर्मनेस से इस देश को नहीं चलाया।
अयोध्या में राम, अयोध्या में भैया एक मिनट, अयोध्या में अभी हाल में मीटिंग हुई थी, उसमें राम भद्राचार्य ने कहा था कि 11 तारीख को मंदिर बनना शुरू हो जाएगा, 11 तारीख को आप आदेश कर देंगे।
अरे भैया, तो फिर रामभद्राचार्य जी को भी बुला लेते, आज मुझे क्यों पकड़ रहे हो? वो तो बड़े सन्यासी है, वो कुछ भी कह सकते हैं। उनके पास कोई योजना भी होगी तो हमें भी मालूम पड़ जाएगी। आप बुला कर एक बार पूछ लो उनको।
नहीं, आ,
आखिरी सवाल है भैया, आखिरी सवाल।
देखिए, कमियां न हो ऐसा कभी शासन नहीं हो सकता है, मगर मैं इतना फर्मली कह सकता हूं कि हमारा इंटेंशन कभी खराब नहीं रहा। हर फैसला हमने अच्छा सोच कर लिया है और जनता के हित में सोच कर लिया है। कई बार आकलन में गलती होती है, इंप्लीमेंटेशन में गलती होती है, कमियां होती है, ऐसी बहुत सारी चीजें होगी। इसको एक दो वाक्यों में बताना ठीक नहीं है, मगर हमारे यहाँ उसकी समीक्षा भी होती है और उसको सुधारने की प्रक्रिया भी होती है।
धन्यवाद अमित जी। नहीं भैया, आप सवाल नहीं।
मैं, आ, मैं अमित जी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने अपने व्यस्त समय से इतना समय यहाँ निकाला, और मैं आभारी हूँ आप सबका कि आपने भी यहाँ इतने संयम से अमित जी को सुना, हम सबको।